है लो फ्रेंड्स आ वेल्कोम यू अल ऑन दो प्लैट्फोर्म आप मातोसर यूट्यूब चैनल इसी सचीन सर जैसे हम यहां पर आज तक बढ़ रहें इंग्लीश ग्रामर हमार यहां पर चैनल पर आपका पूरा प्रिपरेशन हो जाता है जैसे जी सेनिक स्कूल एंट्रेंस एक्जैमेनेशन जावार नौइधवधिया लाएंटरेंस एकूर्फियू और uす meamm आज लेकर प्रिपोजिशन और यह प्रिपोजिशन का पईललेट आपह प्रट वेन इहें part 1 ही है क्योंकि बहुत सारा matter है बहुत सारी चीज़े है उसमें detail में preposition में इसलिए उसके दो वीडियो बनेंगे ठीक है पहले part में हम जो basic preposition से वो discuss कर लेंगे उसके बाद दूसरा वीडियो आएगा preposition पे जो बाकी prepositions रहेंगे उसके उपर पर हम detail में discuss कर लेंगे ठीक है I hope you are all with us हमारे साथ बने रहे आपको आगे भी आपको उसका वीडियो मिल जाएगा ठीक है without wasting time we'll start with the preposition ठीक है preposition का जो नया part of speech है जो topic है हम शुरू कर रहे ठीक है पहले समस्ते definition क्या है exactly what is a preposition preposition होता क्या है जैसे कि हमने अभी तक noun देखा है pronoun देखा है adjective देखा है adverb देखा है verb भी देखा है verb में हमने दो चीज़ देखे helping verb verb and model auxiliary कापी detail में discuss किया हमने अगर ये वीडियो आपने देखा होगा तो कोई भी concept आपका यहने कि इसा sub concept आपको clear हो जाएगा I guarantee you ठीक है कापी हमने exam में जिस तरह से question पूची जाते उससे ज़्यादा हमने उसको अच्छी से detail में discuss किया है तो आपका question का level advance भी हो जाता है तो आपका question का answer बराबरी आएगा अगर आपने वीडियो देखा है तो अगर नहीं भी देखा होगा तो फिर से एक बार देखी लीजेगा और आप channel subscribe नहीं किया तो एक बार channel subscribe कीजेगा मातोसर YouTube channel आपको कापी भाइदा होने वाला इसका ठीक है हमारे साथ बने रहे और दूसरी बात है कि हम तो online पढ़ाते ही है लेकिन उसके साथ-साथ हमने offline badge भी शुरू किया है जिस किसी को admission लेना है यहाँ पर enroll कर सकता है मातो सर जो classes है हमारी यहाँ पर आप मातो सर को मिलीजे और उनसे contact करके आप admission में enrollment कर लीजे ठीक है admission ओके without wasting time we'll start with the preposition preposition होता क्या है preposition है एक word है जो हम sentence में use करते है ठीक है generally हम क्या करते है दो word को connect करने के काम करते है preposition से that means what preposition is a word which connects two words हम दो words को connect करते तो हो दो words कौन से noun noun हो सकते noun pronoun हो सकते noun verbs हो सकते noun adjective हो सकते कुई भी दो word वो connect करता है एक बात यहाँ पर important है वो जो word है सिर्फ यहाँ पर connect करने का काम नहीं करता है तो वो दो words का relation भी बताता है दोनों का relation क्या है उसको भी वो दिखाता है this word is called preposition यह preposition से connect करने का काम नहीं करता है दोनों का relation भी बताता है पहले हम definition देख लेंगे then we'll study example so that your understand will be better ठीक है preposition preposition it is a word और group of words used to use before or after the nouns यह noun के पहले या noun के बाद में आथा है और pronounce प्रनौन के बाद भी प्रनौन के पहले भी आ सकता है in a sentence कई भी भी आ सकता है preposition to establish a meaningful relationship between these two words यानि कि जैसे मैंने आपको बताय था जो दो words को वो connect करता है दोनों का relation दिखाने का काम करता है वो दो words में relationship establish होती है उसको हम क्या बोलते है preposition ठीक है यापे देखिए example देखिए आपका idea एकदम clear हो जाएगा आपका confusion ने misunderstanding और जो भी problem से आपका clear हो जाएगा जब हम example देखेंगे तब ठीक है यापे देखो there is sugar in the pot यापे एक preposition हो है in यापे मिन देखो underline भी किया है in यानि यापे sugar और the pot ये दो words को connect करने का काम कों करता है in that is why in is what it is a preposition यापे देखो वो सिर्फ connect करने का काम नहीं कर रहा है दोनों का relation भी बता रहा है that is why it is a preposition कई से देखो there is sugar अगर हमने in को निकाल दिया तो sentence क्या बनता है there is sugar the pot यानि शुगर भी है और pot भी है कोई तालमेल ने समझ में आ रहा है हमें लेकिन जैसे हम in use करेंगे तो हमें समझ में आ रहा है जो sugar है sugar का relation है pot से यानि कि शुगर रखी गई है pot के अंदर जब हम in use करते हैं तो हमें समझ में आता है sugar हमने pot के अंदर बरतं के अंदर रखी है समझ में आ रहा है that is why in is what preposition यानि कि in सिर्फ connect करने का काम नहीं कर रहा है वो दोनों का relation भी बता रहा है that is why in is preposition next example देखे he is coming by the train या पर by जो है it is a preposition इसने coming यानि कि वो भी है और the train ये नहीं नहीं दोनों को connect करने का काम किया है यानि वो आ रहा है लेकिन कैसे आ रहा है train से आ रहा है यानि कि आने का जो relation है वो train से है train से आ रहा है या by ने उसको connect भी कर दिया है और दोनों का relation भी बता दिया है, आने का और train का, कैसे आ रहा है, train से आ रहा है, he becomes angry with me, he becomes angry with me, वो मुझसे गुसा है, या फिर मुझपे गुसा हुआ है, ठीके, या पर देखो, angry is the adjective, और me is the pronoun, दोनों का, दोनों को connect करने का काम with ने किया है, और दोनों का relation भी बता दिया है, वो गुस्ता तो है, लेकिन किस से, मुझ से गुस्ता है, मुझ में गुस्ता है, समझ मैं रहा है, that is why, which is a preposition, we were talking along the road, sorry, we were walking along the road, हम रस्ते से एक साइड से जा रहे थे, ठीके, along the road, रस्ते के किनारे से, रस्ते के साइड से हम जा रहे थे, यहाँ पर देखो, walk along, यह जो preposition है, उसने walking and road को connect कर दिया है, और दोनों का relation भी बता दिया है, जा रहे लेकिन कैसे जा रहे, रस्ते के किनारे से जा रहे, along से, ठीके, the cat is sitting under the table, cat बैटी है, कहाँ पर बैटी है, टेबल के नीचे बैटी है, अंडर जो है preposition है, और उसने sitting और table को connect कर दिया है, और उसने जो बैटी है, उसका relation किस के साथ है, टेबल के साथ, टेबल के नीचे बैटी हुई है cat, ठीके, इसलिए अंडर is what, preposition, I had lunch with my mother, ठीके, मैंने ममी के साथ लंच किया है, यहाँ पर लंच और मदर को connect करने का काम किया है, वीट ने, और दोनों का relation भी बता दिया है, लंच किस के साथ हुआ है, ममी के साथ हुआ है, that is why, with is what, it is a preposition, यहाँ एक बात तो आपको समझ में आई होगी, preposition, दो words को connect भी कर रहा है, और दो लोग का relation भी बता रहा है, अगर आपने उसको निकाल दिया, तो sentence ओडे meaningless लगते है, incomplete लगते है, meaning में, that is why, it has its own importance in sentence, preposition का बहुत important sentence में, एक बात और एक आद रखो, अगर English में command बनानी है, अच्छी fluency बनानी है, तो आपको tense, auxiliary, part of speech में अगर देखेंगे, आपका अच्छा hold बनता है, अच्छा fluency बनता है, तो आप easily English में आच्छी से बात भी कर सकते हो, और grammatically हम correct English भी लिख सकते हैं, यह फाइदा है उसका, इसलिए इसमें हमारा hold होना बहुत important है, यहाँ पर हम सब detail में ले रहे हैं, ठीक है, और हमारे साथ बने रहे हैं, उसके बाद हम जो कुछ preposition के type भी है, उसके बार में हमें detail में discuss कर लेंगे, यहाँ पर देखिए, preposition use करने के type भी होते हैं, पहला है prepositions of time, ऐसे preposition हम यूज करते हैं sentence में, जो time के बार में information देते हैं, time के बार में use किया जाते हैं, that is why they are called prepositions of time, दूसरे है prepositions of place और position, यहाँ जगह के लिए भी और place दिखाने के लिए भी, place शो करने के लिए भी कुछ prepositions use के जाते हैं, उसको बोलते है prepositions of place, और next है prepositions of manner, तरीका, manner हमने आइड़ोपन भी देखा है, तरीका, तरीके के लिए कुछ prepositions use के जाते हैं, उसको बोलते है prepositions of manner और last वाले है prepositions of direction यानि दिशा बताने के लिए भी कुछ particular prepositions use करते हैं हम English में उसको हम क्या बोलते हैं prepositions of direction समझ मैं रहा है इस वीडियो में आज हम सिर्फ prepositions of time discuss करने वाले है बहुत important है हमें detail में discuss करना है कि हर एक जो prepositions जो time के बार में बताता है उसका में यहाँ पर detail में discuss करना है तो we'll start with the prepositions of time in this lecture in this video lecture और बाकी के जो तीन है वो हम next video लेकर आएंगे उसमें हम discuss करेंगे detail में तो पहले start करते है prepositions of time में time को और उसमें जो prepositions आते हैं वो one by one discuss कर लेंगे ठीके prepositions of time पहला है add है तो add का use क्या होता है prepositions of time के लिए ठीके add काफी important है देखो हमारे पास अगर time की बात करेंगे हम हमारे पास 24 hours है विदिन याने के दिन के 12 गंटे और रात के 12 गंटे से हमारे पास 24 hours है 24 hours में हम जब भी कोई activity करते action करते किसी exact time पे तो जो हम exact time mention करते ना जो भी exact time होगा उसके पहले हमेशा add यूज किया जाता है यह बात याद रखो अगर मैं बोलता हो दस बजे एक बजे तीन बजे पास बजे exact time बता रहा हो ना बले हो साड़े बारा बजे हो 12.30 हो 1.30 हो या फिर 2.30 हो जो भी है वो exact time की बात अगर मैं जब भी करता हो तब add का यूज होता है दिखिए पहला मैं हर रोग सुबे पास बजे उठा हो मेरा उठने का चो time में exact time कितना है पास बजे that is why I have used add before 5 a.m. समझ मैं बहुत simple है दुसरा we will meet at 7 o'clock हम 7 बजे मिलेंगे हमारा मिलने का time क्या है exact है कुन साथ बजे 7 बजे 7 बजे exact time आए ना इसके पहले हमने क्या use किया है समझ मैं बहुत simple है जब भी हम time के बात करेंगे और उसमें क्या है आट हमें सिर्फ exact time के पहले यूज करना है ठीक है दुसरा कुछ special और specific time भी होते दिन के उसके लिए भी हम add का use करते ठीक है पर एक्जम्बल देखें है तो अगर add afternoon बोलेंगे दिन में दिन की बात करेंगे तो add afternoon रात की बात करेंगे तो at noon sorry at midnight और at night बोलते है देखें आपे at noon I shall meet you at noon दोपेर में अगर midnight में आप कुछ action कर रहे हो तो midnight के पहले हमेशा at आता है I will be there at midnight और night भी अगर बोलते हो आप night के लिए भी कुछ करते हो तो उसके लिए भी पहले at आता है night के पहले I will stay with you at night मैं आपके साथ रहूंगा पूरी राग ठीक है यानि कि night midnight और noon और afternoon के लिए भी उसके पहले हमेशा at use करते यह दिन के कुछ चूबिस घंटे में कुछ special time होते है specific time होते है इसलिए हम उनके पहले हमेशा at use करते है तीसरा एक यूज एड का जब भी हम किसी फेस्टिवल जो फेस्टिवल एक दिन से ज़्यादा है for example Christmas है दिवाली है ऐसे फेस्टिवल में हम कुछ अगर activity करते है वो फेस्टिवल जो है एक दिन के नहीं रहते है more than one day के रहते है अगर कोई भी फेस्टिवल है जो एक दिन से ज़्यादा होता है celebrate किया जाता है तो उस festival में जो भी हम कुछ करते हैं तो action बताते हैं तो उसके पहले हमेशा ओ जो festival के पहले हमेशा at use किया जाता है यहाँ पर दिखें तो show holidays or festivals that are two or more days दो दिन याँ भी दो दिन से जादा होता है for example Christmas है दिवाली है तो उसमें हम जो भी कुछ करते हैं और ऐसे festival के आगे at use किया जाता है यहाँ पर दिखें we are having a party at Christmas हम काफी आच्छी party कर रहे हैं कब party कर रहे हैं Christmas में और Christmas दो तीन दिन से जादा वा festival होता है दिन का festival होता है next example we will enjoy a lot at Diwali दिवाली क्यों कि दिवाली भी एक दो दिन से जादा दिन के लिए celebrate की जाती है that is why add Diwali ठीके इतना इसमें एक ही ज़्यादा चीज यह याद रखो कि exact time से पहले add का use जो है time में exact time के पहले हो जाता है ठीके ओके we'll study now the next preposition on on भी बहुत important है देखो इससे क्या होता है हमारे जे common errors होते हैं English में हम बोलते समय लेखते समय वह अवैड हम कर सकते हैं अगर हम अच्छा उसका preparation करेंगे तो दिल से ठीके on देखो यापे on time के लिए कब use होता है जब भी हम जो days होते है Monday to Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday जब भी हम कई साथ दिन के बारे में बोलते हैं कौन सब एक दिन और साथ दिन के बारे में लिखते हैं कौन सब एक दिन हमें mention करना है date के पहले हमेशा on आता है यह बात याद रुखो for example देखो I was absent on Monday मैं Monday को absent absent हां Monday मैंने आपे ले लिया है इसके वज़े से मैंने उसके पहले on use किया है क्योंकि यह day है Monday is what? It is a day next देखो there is holiday on Saturday Saturday को क्या है? छुट्टी है और यहापे मैं Saturday की बात कर रहा हूँ एक day है इसलिए day के पहले क्या आया है? on आया है हमेशे याद रुखो day के पहले हमेशा on आता है दुसरा है कि use है on का to show dates जो पर date होती है date जिसमें तारीक आती है एक day की उसमें month आता है और year आता है full date होती है उसके पहले हमेशा on use किया जाता है for example दिखे I was born on 1st January 2000 मेरा जनम जी हुआ है 1st January 2000 में हुआ है पूरी तारीक मैंने बताई है date बताई है month बताई है और साल भी बताई है अगर मैं इससे पूरी date बताता हूँ date के पहले हमेशा on use क्या जाता है my exam is held on 25th November 2024 मैं एकदाम कब से शुरू हो रहा है कब से है 25th November 2024 से यानि कि एक fixed date बताई है उसलिए हमने उसके पहले on use किया है या भी भी fixed date बताई है उसके वज़े से हमने उसके पहले on use किया है date के पहले हमेशा on आता है यह भी याद रखना है ठीक है next to show once activity on sharp और exact time जब भी हम कोई activity time पे करते है एकदम time पे समय पे उसके लिए भी on use करते हम हम बोलते ना रे समय पे आना है समय पे खाना है समय पे सोना है समय पे उठना है यानि on time एकदम दीखिए he arrived on time वो एकदम time पे आ गया एकदम समय पे आ गया ना लेट उस ना पहले ना बाद में एकदम टाइम पे आ गया He reached on time for my exam I reach on time for my exam मैं एकदम बराबर time से time पे exam पे पोज गया exam के लिए पोज गया यहने ना exam के ज़्यादा पहले ना exam के काफी बाद एकदम टाइम पे जो time दिया था उससी टाइम पे में वहाँ पोज गया हो इसलिए on time समझ मैं होगा आपको on का इस तीन use है जनरली देट के लिए डेट के लिए और exact on दूसरा on time के लिए समय पे लिए ठीक है? next preposition है in जैसे on का use है जैनरली जब भी हमें months की बात बूलनी है January to December जो हमारे पास 12 months है जब भी हम किसी कोई month को mention करते है January to December तक उसके पहले हमेशा in आता है ठीक है? example दिखिए I was born in May मैरा जनाम कौन से मैं नहीं हुआ था? मैं मैं हुआ था मैं को हम express कर रहे है मैं को बता रहे है इसलिए उसके पहले in मैं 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 जनाम को हुआ है? मैं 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 हुआ है समझ मैं आ रहा है? इसलिए यहाँ पे month से पहले in आता है दूसरा और exam is in December उसका exam कब है? December में है फिर से हम month की बारे में discuss कर रहे हैं नहीं आप बे वैसे month के लिए हम in use करते वैसे ही years यह साल के लिए भी हम in का use करते है अगर सिर्फ हमें साल बताना है सिर्फ year उसमें month और date नहीं आनी चाहिए सिर्फ year तो भी हम in का use करते है देखो यहाँ पे I will visit Australia in 2025 मैं 2025 में ऑस्टले जाने वाला हूँ सिर्फ में साल की बात कर रहो 2025 में कौन सा माइना कौन सा डेट में ने मेंशन नहीं किया है सिर्फ year की बात बोल रहो that is why I have used in before year समझ में है next He will be 30 years old in 2028 वो 28 में 30 साल का होने वाला है हम 28 की बात कर रहे 2028 की बात कर रहे साल की बात कर रहे उसलिए यहाँ पर हमने in use किया है समझ में दूसरा किसरा use है उसका to show the activities happening at the end of the given time यानि कोई भी activity हम समय से पहले अगर कर रहे है तो उसके लिए भी in का use होता है in time in hour यानि एक गंटा होने से पहले in two hours दो गंटे पहले complete होने से पहले जब भी हम कोई activity करते है तो उसके लिए in use होता है देखो आपे the teacher will come in an hour teacher एक घंटे में आ जाएंगे तो उसका मतलब यह है एक घंटा खतम होने से पहले आ जाएंगे समझ में रहे end of the जो end time यह एक घंटे का उसके पहले अगर कोई action होती है तो उसके लिए हम in use करते है I shall give you your money in a month मैं तुमारे जो जितने भी पैसे एक मेने के अंदर दे दूँगा उसका मतलब यह है एक मेने में दे दूँगा इसका मतलब यह है month खतम होने से पहले तुमारे पैसे तुमें मिल जाएंगे यानि कि जो time दिया है उसके पहले अगर कोई activity होती है action होती है तो in का हम use करते है ठीक है यानि कि in के भी तीन use है जो आपको समझ दे बहुत important है ठीक है we'll study the next preposition of time that is the within within means what जो time दिया गया है उस time में कभी भी अगर कोई action होती है तो उसको हम within use करते हैं उसके लिए दिया हुआ time अगर मैं बोलता हूँ within a month एक मैने के अंदर यानि एक तारिक से 30 तारिक तक कभी भी ऐसा नहीं कि भाई सिर्फ end के time में एक तारिक से 30 तारिक तक कभी भी उसको बोलते हम within a month अगर मैं बोलता हूँ within a day एक दिन के अंदर यानि जब से दिन शुरू आए और एंड होने तक कभी भी अगर कोई action होती है तब मैं बूलूंगा within a day यहापे देखिए To show the activities being completed anytime in a given time कभी भी हो सकती complete action जो time दिया गया है उसमें तब आपको within news करना पड़ेगा यहापे देखिए The teacher will come within an hour Teacher कब आएंगे एक गंटे में एक गंटे में कब लेकिन जब एक गंटा खतम होने कोई तब नहीं एक गंटे में कभी भी यानि जैसे गए एक गंटे के अंदर वो कभी भी आ सकते एक मिनिट के बाद आ सकते दो मिनिट के बाद आ सकते पांच मिल्ट के बाद आ सकते या फिर आदा एक गंटे के बाद भी आ सकते यानि जो तो time दिया उन्होंने उसके अंदर वो कभी भी आ सकते है लेकिन time होने के बाद निया उसके पहले है the train will arrive within half an hour train जो है आदे गंटे में कभी भी आ सकती है within an half hour कभी भी आ सकती है आदे गंटे में इसलिए within an half hour I will finish my task within a day मैं मेरा जो काम है काम मुझे दिया गया है वो एक दिन में मैं कभी भी करूंगा कभी भी इसलिए within समझ मैं होगा आपको ठीके? ओके दुसरा preposition है by by जनरली ये भी time के लिए use किया जाता है ये preposition of manner में भी use होता है preposition of place में भी use होता है preposition of time में भी use होता है अगर हम जब time में उसको use करेंगे तो उसका meaning होता है deadline के लिए जब भी हम किसी task के लिए जब भी कोई activity के लिए जब भी कोई action के लिए हम अगर किसी को deadline देते है last तारिक, last वक्त, last time देते है तो उसके लिए उसके पहले हमेशा by का use होता है deadline के लिए, लेकिन जो time दिया है उसके बाद नहीं है, उसके पहले वो action होनी चाहिए अब दिखें, by कब use होता है not later than जो time दिया है उसके बाद के लिए नहीं उसके पहले के लिए before or at a particular time जो time दिया है उसके पहले या फिर उसके और थड़ा उस time पे या फिर उसके पहले उसको बोलते उसके लिए use करते हैं by, simple word में बोलेंगे we use by for deadlines, जो deadline दी जाती है उसके लिए उसके पहले हम हमेशा by use करते हैं अगर मैं बताऊंगा आपको एक तारिक तक आपको assignment submit करने पढ़ेंगे इसका मतलब यह है मैंने आपको एक deadline दिया है assignment submit करने का कौन सा? एक तारिक तो हम ऐसा बो सकते you will have to submit your assignments by first जो भी तारिक है deadline कुन से एक तारिक इसलिए मैंने क्या बोला by first date ठीक है इस प्रकार से example दीखिए आपे और एक sentence उन्हें बताई information deadline is the time before which something must be done जाने कि जो deadline दी गई है उसके पहले हमारा activity खतम होनी चाहिए जो काम दियागा है वो example दीखिए guest must vacate their hotel rooms by 11 a.m जो guest है उनको अपने hotel के जो room से कब खाली करने है सुबे 11 बजे से पहले खाली करने है यादि के deadline कुन से है 11 बजे इसलिए हमने उसके पहले by use किया है देखिए आपे by 11 समझ मैं है next please send us the payment by tomorrow आप हमें हमारा payment कर दो और मैंने deadline कब दिया है tomorrow का कल तक आपको हमरा payment करना पड़ेगा परसों हम नहीं लेंगे लेकिन कल तक हमें चाहिए that is why we use by before tomorrow next student must enroll by the end of the June बच्चों को admission लेना है कब लेना है June के end से पहले June end के बाद हम नहीं लेंगे शायद July में हम नहीं लेंगे आपको उसके पहले प्रोसेस कतम करना है that is why आप हमने deadline को से दिया है end of June इसलिए उसके पहले क्या यूज किया है by बहुत simple है थोड़ा difference होता है वो हमें समझना है इससे हम common errors avoid कर सकते एक language पर अच्छी fluency आ सकती है अच्छी command आ सकती है ठीके है ओके next from to यह बहुत easy है जब भी हमें कोई activity का beginning point और उसका end point बताना है तब हम use करेंगे from to from होता है beginning point के लिए और to होता है end point के लिए for example हमारा यहापे coaching चलता है for example बता रहो में सुबह 8 से रात के 8 बज़े तक हैने coaching का जो beginning point कभ है 8 बज़े सुबह और end point कभ है रात के 8 बज़े यह फ्रॉम 8 एम टू तू 8 पियां 8 से 8 बज़े तक इस प्रकार से जब भी हमें कोई beginning point और end point बताना है time के लिए तब आपको use करना पड़ेगा from to यह आपे दिखिए and activity from beginning point to end point example दिखिए the store is open from 9 a.m. to 6 p.m. everyday जो दुकान यह store हो हरोज खुला रहता है कब से कब तक सुबह 9 बज़े से साम के 6 बज़े तक यह 9 बज़े का beginning point है और 6 बज़े का end point है 6 बज़े का बाद दुकान बंद हो जाता है समझ मैं है next the conference will take place from Monday to Wednesday next week next week conference कब होने वाला है कब आयजुद किया है next week में किया है कब से लेकिन Monday उसका beginning point है और कब तक चलेगी Wednesday तब beginning point is Monday and end point is what Wednesday समझ मैं है next example our school works from 10 a.m. to 5 p.m. हमार जो school है जो working रहता है उसका जो चालू रहता है उसका चालू रहने का time कौन सा है सुबे 10 से शाम के 5 बजे तक बहुत simple है उसका school का जो opening का जो time है वो होता है 10 से और end का time होता है close का time 5 बजे या दिन बार चालू रहता है इस प्रकार से उसको हम उसके लिए यूज़ करेंगे हम from to ठीक है next preposition बताने के लिए हम फॉर का यूज़ करते और फॉर कब यूज़ करते क्यों करते जब भी हमें action का जो हो रही action उस action होने का अब तक कितना time हो चुका है एक total period कितना हुआ है exactly ओ टाइम बताने के लिए हम फॉर यूज़ करते देखो या पे it shows total period of time जो action शुरू ही है past tense में अब तक उसका exact time कितना हुआ है duration कितना हुआ है वो बताने के लिए हम फॉर का use करते that means फॉर शोज total period of time example देखें के तो आपको समझ में आ जाएगा देखो I have been studying for 4 hours यार मैं 4 यानि कि 4 गंटे से पढ़ रहा हूँ मेरा जो पढ़ने का जो काम है मैंने शुरू किया था past tense में अभी तक मैं कर रहा हूँ और अभी तक पढ़ने का जो time कितना हुआ है 4 hours total period कितना हुआ है time 4 गंटे का इसलिए मैंने use किया 4 total period कितना हुआ है 4 गंटा इसलिए मैंने उसके पहले use क्या 4 इसलिए total period बताने के लिए हमेशा उसके पहले 4 आता है यहाँ पर देखो they have been playing for 2 hours त्यार total period कितना हुआ खेलने का 2 गंटा 2 गंटे से वो खेल रहे है समझ में आ रहा है इसलिए 4 next it has been raining for a week एक हपते से बारिश हो रही है कब से बारिश हो रही है एक हपते से यहाँ टोटल अभी तक बारिश हो रही है और अभी तक period कितना हुआ है time कितना हुआ है बारिश चालो उसका एक हपता यहाँ कि एक हपते से बारिश हो रही है इसलिए यह आपे for use किया है next, he has been suffering from favor for fewer for two days यार उसको दो दिन से बुखार है उसको जो बुखार आये ना और आज तक कितना time हुआ है, दो दिन हो चुके इसलिए for two days दो दिन पुरा time हो चुका है उसका बुखर है इसलिए जब भी आम total period की बात करते है for use करते है, I hope आपको समझ में होगा ठीक है, okay let's see the next preposition since, देखो since और for में बोथ लोगों का confusion होता है बोथ student का confusion होता है जो हमें नहीं होने देना है for जो होता है ना, वो total period of time दिखाने के लिए होता है, और since जो होता है जो action अच्छन हमारी past tense में हमने शुरू की है ना, उसका beginning point दिखाने के लिए होती है जब भी हमें कोई action का beginning point दिखाना है जो past में शुरू हुई है उसका शुरुआत कब हुआ है उस action का, जब भी ऐसा बताना है ना तो उस beginning point के पहले हमेशा since use होता है यह बात याद रखो जब उसका meaning since shows the beginning point of action in the past यह पास में जो हमने action शुरू किया है उसका beginning point से पहले हमेशा since का use होता है example दिखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और आपको जो for और since वाला confusion है, वो भी clear हो जाएगा यह आपे दिखें I have been studying since this morning मैंने पढ़ाई तो शुरू किया है past tense में उसका लेकिन beginning point का आप है आज सुबह से ही शुरू किया मैं यह ने बता रहो, मैं कितने time से पढ़ाई कर रहो पढ़ाई मैंने कब start किया है, मैं सिर्भी यह बता रहो कब शुरू किया है, सुबह आज सुबह, इसलिए मैंने यह आप है since use किया है second example देखते है they have been playing since 10 a.m वो 10 बज़े से खेल रहे है यह ने उन्होंने खेलने का जो activity है जो action है, वो past tense में शुरू किया है और उनका शुरू करने का जो activity है वो कब से था? 10 बज़े से इसलिए हमने यह आप है since use किया है, यह ने कि beginning point कितना है 10 बज़े it has been training since last Monday last Sunday से यह ने पिछले समवार से बारिश हो रहा है बारिश शुरू होया आज तक शुरू है लेकिन बारिश शुरू होने का beginning point कब से है कब है? Monday और भू भी कौन सा? last Monday पिछले वाला समवार से बारिश हो रही है इसके बारिश का beginning point है last Monday उसके बारिश नहीं थी उस तब से शुरू होई है he has been suffering from fever since yesterday उसको बुकार तो है लेकिन बुकार कब आया है उसका beginning point कब है? yesterday कल से ही उसको बुकार है उसके पहले नहीं था इसके वज़े से आपे हमने since use किया है I hope आपको for और since का confusion दूर हुआ होगा ठीके? okay next जो preposition है till और until लगबग दोनों का मिन सेमी होता है till और until का मतलब होता है तब तक जो भी time देते हम उस समय तक English में अगर बोलेंगे तो उसका मतलब होता है up to the time जो डिया हुआ time रहता है वहा तक till और until till और until में difference एक ही है till generally हम में इन formal situation में यूज़ करते हैं जैसे कि हम friend से बात कर रहे है अपने close relative से बात कर रहे है तब हम till का यूज़ करते हैं और जब हम until यूज़ करेंगे तो वो होता use formal situation में अगर हमारा boss है जा पर हम work करते हैं काम करते हैं किसी teacher से बात करते हैं तो वो होती है formal situation और उस formal situation में हम यूज़ करेंगे until का it sounds good बाकी difference तो नहीं है सिर्क difference है situation का अगर formal है तो until यूज़ करो अगर situation informal है तो till यूज़ करो बाकी तो meaning semi अलगबग is often used in a spoken language और in informal writing informal हम यूज़ करते till example दिखिये I shall wait for you till five o'clock मैं तुमारा इंतजार करूँगा लेकिन कब तक पास बज़े ता दिया हुआ टाइम कुन सा है पास बज़े सिर्क मैं पास बज़े तकी तुमारा इंतजार करूँगा इसलिए यहाँ पे till use किया है और कौन सा यह informal situation है she will be there in her office till six pm उसके office में वो होगी कब तक होगी छे बज़े तक टाइम कौन सा है छे बज़े दिया है वो टाइम छे बज़े और छे बज़े तक ही वो सिर्प office में रहनी वाली है इसलिए till six pm until use होता है नहीं जाओंगा निकलूंगा यहाँ से इसलिए यहाँ पे until use किया है please wait here until I return जब तक मैं वापस नहीं आता हूँ तब तक आपको यहाँ से आपको wait करना ही यहाँ पे मेरे रहा देखनी है जब तक मैं return नहीं आता हूँ तब तक the store will remain close कब तक close रहने वाले दुकान till further notice जब तक आपको आगे का notice नहीं मिलेगा तब तक आपको यहाँ पे दुकान आपके बंद रखने बढ़ेंगे समझ में आ रहा है क्यानि यह till और until लगबग same ही है difference इतना है situation का till use होता है informal situation में और until use होता है formal situation में ठीक है okay we'll move to next preposition during during भी बहुत important day preposition time का preposition of time है भी बहुत important day during हम क्या time के लिए use करते लेकिन एक बहुत बढ़ा time है उस time के दोरान अगर हम कुछ activity करते तो उस time को general हम during के साथ use करेंगे समझ में आ रहा है बहुत बढ़ा time है उस time हमने क्या activity किये उसके दोरान क्या-क्या activity किये उस दोरान यह word ए उसके लिए जर लिए during के word उस करेंगे for example vacation में हमने cricket खेला I have played during vacation during the vacation and vacation के दोरान मेंने क्या क्या cricket खिला है ऑनने उस time के दोरान हमने क्या-क्या activity किया उस time के जनरल हम दूरिंग दूरिंग देखें, it indicates a period of time when something happens, वो एक time दिखाता है, जिसके उस time पे क्या-क्या activity हुई है, उस activity बताने के लिए हम दूरिंग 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 करतें, it is commonly used to show the time within which an event occurs, जो बड़ा time है, उसमें क्या-क्या activity हो गई है, उसको बताने के लिए, उस time को हम time के लिए during word use करते हैं, और an action takes place, उसके दौरान कौन कुछी गटनाई हुई है, कौन कुछी action हो गई है, वो बताने के लिए हम क्या use करते हैं, during use करते हैं, ठीक है, example देखे, during the meeting, यहने meeting के दौ गंडे का, उस time के दौरान, क्या हुआ है, she presented her proposal, उसके अपने proposal रखा है, ठीक है, she presented her proposal, time कौन सा है, meeting का, इसलिए meeting के दौरान, ठीक है, we went for a walk during the afternoon, afternoon का जो time में, दो तिंग गंडे का, उसके दौरान क्या हुआ है, we went for a walk, हम चलने के लिए, छोड़ा walk के लिए चले गए, we walk के लिए हम चलेगे, उस time के दौरान, time कौन सा था, afternoon का, इसलिए during, next, he fell asleep during the movie, वो सो गया है, लेकिन सो जाने के उसका time कौन से वक्त के दौरान हो सो गया, movie जो चल रहा था, उस वक्त के दौरान हो सो गया, इसलिए during the movie, समझ मैं है आपको, देखुए आपे, the fire alarm sounded, fire alarm बजा है, during the night, right night के time में बजा है, जब night start हुई, तब से end होने तब, उसके time के दौरान है, दौरान, तब क्या बजा है, fire alarm बजा है, तीक है, इसलिए यहाँ पर during, time कौन सा है, night का, they travel to Europe, उरोप गये है, कौन से दौरान गये है, during summer, summer यानि कि जो summer vacation में, जो छुटिया मिलती है, उस शुटियों में वो का गये, यूरोप गये, घुमनी के लिए गये, उस time के दौरान, कौन से time के दौरान, summer के vacation के दौरान, वो यूरोप घुमने गये, यानि दौरान जब आप ऐसा word यूज़ करते है, उस time के दौरान, और क्या-क्या आक्टिटी हो गई है, कौन-कौन स और generally उसी पर ही repeatedly question पूछ जाते हैं, यह जो preposition से, और जो हम यहाँ पर पढ़ा रहे आपको, जो discuss कर रहे हैं हम आपको, वो सिर्फ आप exam point of view से मत पढ़िये, अपना language उंपरू करने के लिए, और language development के लिए भी आप उसका study कर सकते हो, क्योंकि हम कापी detail में यहाँ पर discuss कर ताकि आपको कोई queries नहीं रहेंगा, अगर फिर भी आपको कोई queries है, तो आप comment box में उसको comment लिक दीजेगा, वो comment हमारे पास पहुच जाएगी, और उस problem को, उस query कॉम जल सजल solve करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, आप हमारे साथ बने रहे हमारे जो channel है, YouTube, मातोसर YouTube channel उसको subscribe क कीजेगा, अगर यह video बहुत आपको अच्छा लगा होगा, तो उसको like कीजेगा, जरूर कीजेगा, और आपके friends में उसको share कीजेगा, ठीक हो, आप जो आप लाइक करेंगे, subscribe करेंगे, तो हमें बहुत खुशी होती है, और हमारे भी confidence बढ़ जाता है, ठीक है, तो हम आपक आपकी जो जितने भी type से वो सब discuss कर लेंगे, ठीक है, ठीक है, प्रिपूशी यह type जो topic है, खोड़ा बड़ा था, इसलिए उसके दो वीडियो बनेंगे, इसलिए आप next video भी जरूर देख लेना, जो आपको जलसी जलसी उसको ले गाएंगे, ठीक है, I hope so, कि आपको यह video अ बारओ,